कि मीडिया सार वर्ल्ड के नाजरीन को मेरा आदाब आज उस प्रोग्राम की दूसरी कड़ी के तौर पर हम हाजी रहें आपके सामने वहमद हमत काजमी साहब से आज कुछ बात करेंगे पिछले एपिसोड में आपको याद होगा कि हमने दानी सिद्धीगी जो राइटर्स के करते इसके फोटोग्राफर थैं उसके वह अफगानिस्तान में मारे गए थे और उनके पहारों करद हमने प्रोग्राम मना आ तब बहुत uwag करेंहसटार को निशान के रहे हैं उन्होंने जण लाकों करते रहे हैं और बहूत लंबे अरसे तक इन्नोंने इराग का दौरा किया इराग की जंग उन्होंने कवर की और दूरदर्शन का एक प्रोग्राम बड़ा मकबूल प्रोग्राम आता था वर्ल्ड व्यू जो बहुत ही सीनेट जनलिस्स साहीद नकवी साहब जिसको हैड करते थे काजमी साहब उस प्रोग्राम का जरसर पिलर थे और बहुत ही इंट्रेस्टिंग चीज़े हम आगे बयान करेंगे लेकिन आई आज शुरू करते हैं उसकी दूसरी कड़ी के तौर पर और काजमी साहब से कुछ और चीज़े जानते हैं काजमी साहब इस प्रोग्राम में आप को खेर मगदम है अलग कि ये तो आफीका चैनल है लेकिन प्रोग्राम मेरा है जी जी बेशने आपको खेर मगदम है दानीच सद्धिकी के तालुक से हमने बात कि थी फिर आप Irak के तालुक से बहुत अपने कुछ इंट्रेस्टिंग तज्रबात बताई थे और मौत आपके करीफ से होकर गुजर गई थी यानि आपके शाने के ऊपर से मौत गई थी तो ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग था और इसको हमारे नाजरीन ने बड़ा पसंद किया और हमने वादा कर लिया था कि हम इसको थोड़ा आगे और चलाएंगे कुछ और किस्तों में, कुछ और तजरबाद तो आप जरह बताईए कि आपने इराक के किन किन जंग जदा इलाकों का दोरा किया और आपको कैसे कैसे मसाइल पेश आए मैं तो बल्गे आपसे ये भी जानना चाहूंगा चुके मैं खुद इराक होकर आया हूँ 1997 में और आप तो उसके बाद गए जब हालात और खराब हो गए थे और रिबिल्डिंग के बाद इराक और तूट चुका था तो आप ये भी जरूर बताईएगा हमारे दर्शकों को कि क्या आपको सही वक्त पर नाश्टा मिल जाता था सही वक्त पर दोपहर का और रात का खाना मिल जाता था और क्या हर वक्त आपको मौत का खटका लगा रहता था कुछ चीजे जरा सा हमें बताईए जहां सा आप शुरू करना चाहें देखिए मैं मुझे भेजा तो गया था ये कह करके कि एरान जाईए और एराक जंग से मतालिक खबरें करते रहे लेकिन अगर मौका लगे तो एराक जरूर जाना लेकिन मैंने अपने टार्गेट में शुरू से ही रख लिया था अपने जहन में कि मुझे एराक जाना आपके अब्लिगेशन में नहीं था आप लेकिन खुद यह होगे वह बने खुद इनिशिटिव लिया तेहरान जा करके और किसी भी जनरलिस्ट के लिए मैं समझता हूँ ये बहुत कम मौके आते हैं और जिन्दगी मौत तो जाहिर है वह मौत तो एक बार आएगी लेकिन काम करने का एक मौका हुता है कैलीबर अपनी जो कोशिशें हैं वो सब आवाम के सामने लाने का मौका होता है और एक हिस्टारिकल इवेंट होती है जिसकी आप इसका गवा बन जाते हैं तो ये ज़ब मैं तहरान पहुछा तो मैंने वहां से कोशिशें चुरू की और वहां की कुछ हुकुमत के लोगों ने जो इंटरनेशनल मीडिया को कवर कर रहे थे चूंकि जब किसी मुलक में जंग होती है तो उसके आसपास के मुलकों से ही लोग एंटर करते हैं फ्लाइटे तो बंद हो जाती है तो इराक के मामले में या तो लोग जॉर्डन से आ रहे थे या सीरिया से आ रहे थे जनलिस्ट या इरान से जा रहे थे या तर्की से आ रहे थे तो इस तरह से मैं इरान वाले रास्ते से इसलिए गया था कि महां बहराल मैंने एक लंबे अर्से तक उनके मीडिया के साथ काम किया है उनकी जबान जानता तो उन्होंने एक कोशिश की चुँके सद्दाम हुसेन के आखरी बरसों में कई अपोजिशन लीडर्स इरान में बेस्ट थे जिस तरह से हमने पिछली बार बात की आयतुला बाकरिल हकीम की इसी तरह से कुर्दिस्तान के भी कुछ अपोजिशन लीडर्स तहरान में मौजू थे तो किसी एक लीडर का उन्होंने मुझे मौबाइल नमबर दिया जिसको मैंने कभी नहीं देखा और उसके जरीए उन्होंने एक रास्ता बनाया और मैं अरूमी एक शहर है एरान का कुर्दिस्तान के बॉर्डर के नजदीग जो आजरबाइजान के नाम से सूबा है एर कि आजरबाइजान का उस रास्ते से बॉर्डर से गया यह आपको बसे देखे और दो बहुत से जर्रे दूसरे मुलकों के भी आई रहे होंगे और उनको भी वह फैसिलिटेट कर रहे होंगे तो उन्होंने जाहर है मेरी चोईस थी मैं आपको बता दूँ कर ना तो मेरा क्रारña'केٹ कुछ भी नहीं था. और अंडाना कुछ कुछ भी नहीं धा. जो आपका इम्पोराय Till था. उसी नहीं आपको नहीं उसकेलिए कहा था. जी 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 जी. उनको मालूम تھा कि वहागे हालागे कितने खराब हैं. तो उसके साथ साथ हमने ये, मैंने ये किया कि मैं पहुंचा कुर्दिस्तान वाले इलाके में चुँके मैं इस बात को जरा मुखतर करूँ ताके आगे बात बढ़े तो मैं बिल्कुल शुरुआत में कुर्दिस्तान में एक शहर है अर्बिल के नजदीक सलाहदीन और ये सद्दाम हुसेन ने एक नया पिकनिक सिटी टाइप का बनाया था, बहुत ही अच्छा शहर है, पाली के उपर वहां कुर्दों का एक आफिस था, उन्होंने एक कागज मुझे बना करके दिया जिस पर मेरा नाम वगरा लिखा था, वो एक तरह से उनकी तरफ से आइडेंटिटी थी कि कहीं अगर तुम्हें कुछ प्राबलम हो तो ये कागज दिखा देना आप आराम से निकल जाओगे, जंग की हालत में तो खेर, मैं अरबिल पहुँचा, जिस दिन मैं अरबिल पहुँचा, 9 अपरेल थी उस दिन, और होटल के कमरे तक पहुँचते पहुचते, मैंने टेलिविजन आउन किया तो सदाम हुसें की स्टैचू गिराई जा रही ती, नौपरेल 2003, उसी दिन सदाम हुसें की event बनाने के लिए ये किया था और वो statue गिराई गई थी वो वीडियो आपको याद होगी तो उसके बाद मैंने वहाँ पर एक मकामी जो एरान के टेलिवीजन के लिए काम करने वाला कैमरामैन था लोकल एरागी उसको रिक्वेस्ट किया कि हमारे साथ काम करे और उसके साथ मैं मुक्तलिफ शहरों में किया उसके साथ होने से मेरे साथ मुझे बहुत आसानी है हो गई कि उसके connection ठूकर वो working journalist उसे एरिये में था पहले से वो ये समझ सकता था या उसके पास ऐसी information मिल जाती थी कि कल किस शहर में अमरीकी फौजे आने वाली है तो उसी के जरीए मैं पहले दिकरीत में पहुँचा सदाम हुसेन के शहर पहले ही दिन मौसुल पहुचा जिसमें ये अबुबकर अलबगदादी ने बाद में इसलामिक स्टेट को अनौंस किया वो मैंने कवर किया और मौझे वो वाकिया बहुत अच्छी तरह ऐसे याद है कि मौसुल में एक बैंक लूटा जा रहा था हमारे सामने और फारिंग हो रही थी अमेरिकन्स जो थे उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे लोग ऐसे नोटों की गड़्डियां नहीं लेकर के भाग रहे थे और अजीब सुरत हाल थी नए नए नोट सदाम हुसेहन की तस्वीर के साथ और कोई भी वो पैसे का लालस तो किसी को भी हो सकता है तो उसमें हाथ मारके वो पूरी सड़क में वो गड़्डियां फैल नहीं और सब लोग लूट रहे इस तरह की चीज़ें तो उसमें बाकाइदा फारिंग जब हुई तो हम कार के साइड में हो गए फिर खड़े हो गए इस तरह से वो सब किया तो मैंने एक ब बहुत नजदीक से गुदर गई लेकिन हमत नहीं हा रही बुनियादी बात ये थी कि एतनी बड़ी तादाद ना सिर्फ मेरी की गई स्टोरीज को गेर मुल्की बड़े मीडिया हाउसिज ने भी कवर केरी किया है मिसाल के तोर पे आयतुल्ला बाकर इलहकीम का इंटर्वि को गिरफतार करते हुए वीडियो हमें मिल गई इतफाक से हम वहाँ पर थे हमारे कैमरा मैंन को अमेरिकन फोर्सिज ने रोका भी उसने का नहीं यह जैनेवर कन्वेंशन में मुझे इजाज़त है और उसके लिए बाकाइदा हमारे चैनल के लिए जो एपी टीन एक बिटि खर्चा हो सकता आजकर तुम वाटसेप पे बेज़ देते हैं उस जमाने में यह इस तरह से होता था दो दिन की वीडियो उन्होंने फ्री हमारी भेजी इसलिए के वो एक वीडियो क्लिप हम से उन्होंने ली और वो एपी टीन और दुनिया बर में वो चली तो यह इस तरह से काम किया और बहुत ही बेखोफ होके किया और उसके बाद जब यह मौसल तिक्रीट ये शेहर सब अमरीकी आ चुके उसके बाद यह मौरम किस बाद का मौका था और चहलुम था इमाम हुस्ञेन का नजडीथ तो मुझे मालूम होा कि चहलुम के लिए तैयारी हो रही है कर करبلा तो मैं करبلा गया करवला पहुचने के बाद मैंने सईद नक्वी साब जो हमारे हैड सीनर जैनलिस्ट जो हमारे प्रोगाम को हैड कर रहे थे मैंने उन से पूछा कि साब मैं नौर्थ से साउथ में आ गया हूं और मैं कोई टलिविजन तो देख नहीं सकता और मेरे अपन हैं सतीज जैकब ने बगदाद छोड़ दिया था बीबीसी के सतीज जैकब साब जो हमारी टीम में थे उन्होंने वो बगदाद छोड़ करके ओमान जाके बैट गए थे और दूसरी एक टीम थी जो बगदाद पहुचने वाली थी लेकिन मुझे उन्होंने फ्री हैंड दिया कि जहां भी खबर आपको लगे आप वहाँ जाओ आज तक भी वो किसी को इंट्रोड्यूक्स मुझे कराते हैं तो यह कहते हैं कि बड़े बड़े से फिर कवरिश शुरू की और शहरों की जिसमें बहुत ही एहम एक वाकिया हुआ था बगदाद के नजदी की एक शहर में जिसमें अमरीकनों के और लोकल अराकियों के बीच में जगड़ा हुआ था दो तीन شہر ہے آہ بغداد سے ویسٹ میں آہ اس میں آہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مکہ کے بعد میں دوسرا دنیا کا شہر ہے جس میں مسجدوں کی اتنی تعداد ہے آہ اہل سنت حضرات اس میں رہتیں زیادہ تر اور انہیں اس بات سے ایریٹیشن تھی کہ یہ جو امریکن فوجی ہیں یہ شہر میں گلیوں میں گھومتے ہیں اور ہماری عورتوں کی طرف اور ویمن فوق کی طرف جو ہے وہ اس طرح کی نظروں سے دیکھتے ہیں تو ہمیں یہاں پسند نہیں है तो खेर वो मैंने कवर किया और उसके बाद बवदाद से साउथ के जतने शहर हो सकते हैं मसलन उसमें अलकूत नासरिया बस्रा अम कस्र यह अम कस्र मैं आपको याद दिलाओं कि अम कस्र में उन दिनों इतनी गर्मी थी कि मैं कैमरे के सामने नॉर्मल ऐसे खड़ा नहीं हो सकता था तो गोगल्स लगा करके जो धूप वाला चश्मा होता है वो लगा करके खड़े होके पीटी सी की तो दिल्ली में मुझसे पूछा फोन करके कि भी यह बगएर उसके आप करते तो बेतर था तो मैंने बताया कि वह 48 डिगरी सेंटी ग्रेट में मैंने वो स्टोरी की थी तो यह बहुत ही एक तरह से जनलिजम के लिहाज से बहुत ही रिवार्डिंग एक्सपीरिंस था मैं आपको बताओं ना तो मैंने सेलरी पर ज्यादा डिसकस किया ना इंशूरेंस मांगा को कुछ नहीं मांगा मैंने सिर्फ काम किया और वो एंजॉय किया कई स्टोरी करते हुए कभी ऐसा हुआ कि आपको स्टोरी भी करनी जरूरी है अगर इस वक्त ना की तो फिर वो मिलेगी नहीं और आपको प्यास भी लग रही है फोटी एट डिग्री आप बता रहे हैं पानी भी आपको मैसर नहीं है पानी अगर आप खरीदेंगे स्टोरी है नहीं जाता था चुक्रिक्षैकर मैं यह समझता था कि यह सब कुछ एजनसी के जरीए मुझे चैनल को मिल जाएगा इसलिए मैं एक्सक्लूसिव स्टोरी में यह गुंजाश होती है कि आप अपनी चौैस से जासकते हैं तैयार होके जासकते हैं आपने एक दूसरी बात क कही कि क्या आपको खाना पीना ये सब ठीक से मिल जाता था या नहीं देखिए फाइव स्टार होटलों में जो खाना होता है वो एकाथ चाइम तो खाने में ठीक लगता है ऐसा लगता है कि आप फाइव स्टार होटल में रह रहे हैं और जंग जदा फाइव स्टार होटल में वो बुफे किसम का खाना होता था और एक ही किसम का हर दिन चुके जंग हो रही है तो मैंने बगदाद में एक जगह तलाश कर ली थी कर्रादा एक जगा है बहुती मशूर कर्रादा दाखिल, कर्रादा खारिज तो ये कर्रादा खारिज इस होटल फिल्स्तिन के नजदीक था वाकिबल डिस्टेंस पर जहां पर मरदीना और āरिस चौर वाली कहानी का मरजینہ की एक स्टेचू लगी हुई है बगदाद में उसके नजदीक तो दोपहर का खाना तो वहां अच्छा मिल जाता था रात में कर्फी होने की वज़े से वहां रात में खाना नहीं मिलता था सुभा में नाश्ता हम होटल वगर ऐसे करते थे या रात में फिर बुफे से काम चलाते थे जो कुछ होटल में होता था तो यह सूरत इहाल देखिए बुनियादी तोर पर अगर जनरलिस्ट अपना काम इमानदारी से करे तो खाना पीना आराम रेस्ट यह सब सेकेंडरी और बाहर से कोई आया जनरलिस्ट तो उससे पूछते थे आरे सब क्या ख़बर है तो मैंने कुछ लोगों से मजाख करना शुरू कर दिया था मैं तो सुभा निकलता और वो एक पाकिस्तान टीवी के एक साहब थे पाकिस्तान में हमारे देखने वाले बहुत से लोग देख बैठे होते थे सुभा में मैं कहता था मोहीत साब आईये चले बसरा चलना है घूमने आईये साथ चलते हैं और काजमी साब आपके भी तो बीवी बच्चे होंगे फैमली होगी खबर तो होती रहेगी तो मैं खेर ऐसे मजाख करता हुआ निकल जाता था जब वो शाम में द लिए दोड़ करके एक्स्क्लूजीव पी टीवी एक्स्क्लूजीव पी टीवी इस तरह की स्टूरीज वो बहराल ऐसे करते थे लेकिन बन्यादी बात वही है कि खबरों को करने में कई चीज़ों पर तوج्ज़ रखनी पड़ती है एक तो यह कि आपकी आथेंटिक खबर हो आपकी हकीकत पर मबनी खबर हो और उसमें कहीं कोई किसी के खिलाफ या किसी के हक में न जाकर के हकीकतें बयान करते रहें यह हमारे प्रोग्राम में चूंके मैं खुद अमबेड़िड नहीं था और मेरे ख्याल से हमारी टीम के प्रोग्राम के कोई भी अमबेड़िड नह लेकिन इस में मैंने बिलकुल निडर हो करके अमरीकी टैंक के सामने खड़े हो करके अमरीका के अंदर डिपार्टमेंट अफ स्टेट और पेंटगन उनके बीज के इखतलाफात तक को डिसकस किया है उस जमाने में जो मिनिस्टर्स थे, उनके इक्तलाफात थे, तो वो भी मैंने डिसकस किया है, और भी चीजें, और बनियादी बात यही है, कि खबरों को बहुत अच्छे से करना चाहिए, और मैं और भी बड़ी दिल्चस्प बात बताता हूँ, जो APTN यह था, टेलिविजन नेटवर्क वाले, उनका सेटलाइट के जरीए, उनका पैसा कमाने का काम था, फिलिस्तियन होटल में उन्होंने पूरा सेट अप लगाय हुआ था, एक था IHS, इखलास के नाम से, वो तुर्की का नेटवर्क था, उन्होंने बहुत से OBVAN इराक में भेज़े हुए थे, वो ना सिर्फ अपने लिए, बलके वो कारवार के लिए, बिजनस के लिए, चूंकि दूसरे मुलकों के जो जरनलिस्त काम करते हैं, तो वो अपनी वीडियो भेजना चाते हैं, तो उसके लिए वो थे, तो मैंने एक बार उन से जब बात की, तो उन्होंने 700 डॉलर के लिए कहा कि हम 700 डॉलर में आपका भेजेंगे, तो मैंने वो 700 डॉलर से शुरू किया भेजना, दो, तीन, चार बार ऐसा किया, तो यानि हर 10 मिनिट की फीड पे 300 डॉलर मैंने अपने कंपनी के बचाए, और वो हर जगा मिल जाते थे, हर शहर में, एपीटियन वाले तो हर जगा नही है, लोगों की साइकी समझ में आती है, लोग किस सोच के साथ, यानि आप सोचिए कि जस तरह से काबल में लोग, मिसाल के तौर पर 40 साल से जंग में रह रहे हैं, या एराक के लोग, पिछले 30, 35, 40 साल से वो भी जंग की हालत में रह रहे हैं, पहले सद्दाम हुसेन के जमा काम रहते हैं. उन के नफसियात क्या होते हैं। वह किन सब समझने में आइ मैं समझता हूँ बराहे रास जो कि ऑस जर जर दिर्प होते हैं आइ और मैं अपने जगर अगर देख रहे हैं तो मैं यही कहना चाहूंगा कि ये जो टेबल पर बैट करके जर्नलिजम होती है कुछ रिपोर्ट्स पढ़ लिए और उसकी बन्याद पर आपने लिखा ये काफी नहीं होता हकीकत वहीं पता चलती है जब आप ग्राउंड पर होते हैं और ग्राउंड से चीजें जो समझ में आती हैं वो अग आगे भी जारी रखेंगे एक बात आपने जो शुरूर में बताई थी इराग के जिलावतन लीडर थे आयतुल्ला बाकरल हकीम जो इरान में 23 साल तक रहे थे तो कादमी साब ने उन से इंट्रिव्यू किया वो बजाए खुद इंट्रिव्यू प्लान करना ही बहुत एहम बड़ा मुश्किल काम था लेकिन इंट्रिव्यू लेना उससे भी बड़ा मुश्किल था मिसाल के तौर पर आयतुल्ला बाकरल हकीम इराग के थे और उनकी मादरी जबान अर्भी थी तो वो फार्सी जबान समझते तो थे चुकिए 23 साल वो इरान में रहे थे लेकिन वो डिप्लोमेटिक पाइंट ओफ इश्यू से बोलते भी नहीं थे वो तो यह होता ना जिस मुल्ब का आदमी होता वह अपरी जबान में तो काजमी साहब अर्भी जबान समझ सकते थे लेकिन बोल नहीं सकते थे मगर फार्सी जबान बहुत अच्छी बोलते थे तो काजमी सा उन से फार्सी में सवाल किया और उन्होंने उसको समझ के अर्भी में जवाब दिया और यह दुनिया का अनोखा इंटर्व्यू यह रिकॉर्ड हो गया उसके बाद यह हंदुस्तान आया जिसको हिंदी में चलना था तो उसका तर्जमा फिर उसके लिए उसके लिए सईद नत्वी साब ने मुझसे पूजा कि वे ये कुछ आपने बेजा है ये आखिर हम चलाएंगे कैसे क्या होगा तो मैंने वदू साजिस साब का नंबर और नाम उनको भेजा और ये कहा कि इन्हें आप बुला लीज़े ये दोनों जबानों से तरजमा कर देंगे वो बहुत ही ब मशल से रिपोर्ट इंग जहां सद्दाम उसान के बेटों को मारा गया था तिक्रीट से रिपोर्ट इंग है मुक्तलिफ शेरों से रिपोर्टिंग है तो वो भी आप लोग देख सकते हैं हम इंशालला आइंदा मुक्तलिफ रिपोर्टों के तालुक से कादम साथ से बात करेंगे जो जंग के आलात में इन्होंने वहां से रिपोर्टे भेजी थी और आज के लिए इजादत दीजे बहुत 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 शुक्रिया खुदा अगर हमारी ख़बर सची और अच्छी लगे तो अपने वाटस अप इंस्टाग्राम पेस्बुक और ट्यूटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें